नमस्कार दोस्तों, GKArjunsir YouTube चैनल पे आपका एक बार फिर स्वागत है। मिशन TGT परीक्षा 2021 इतिहास भाग 46 में, और चैप्टर का नाम है मरुत्तर काल थर्ड। इससे पहले दो भाग बन चुका है मरुत्तर काल का वीडियो, और ये भाग 46 है। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। हाँ, अगर आप लोगों को इस वीडियो का पीडीएफ चाहिए तो पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं, वहां से जाकर इसका पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। और इसका पिछले भाग जो 45 भाग है TGT, हमारे चैनल पर जो है इसका प्लेलिस्ट बना हुआ है जिसका नाम है TGT इतिहास, तो उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ प्लेलिस्ट का, तो वहाँ से जो पिछले इसके 45 भाग है उसको भी आप देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है इसमें, किस अभिलेख में रुद्रदामन प्रथम की विभिन्न उपलब्धियां वर्णित है? तो कौन सा अभिलेख है, जल्दी से आपको बताना है आंसर। तो किस अभिलेख में जो है रुद्रदामन प्रथम की विभिन्न उपलब्धियां वर्णित है, कौन सा अभिलेख है? तो वह अभिलेख है जूनागढ़ अभिलेख। आंसर हो जाएगा ए, जूनागढ़ अभिलेख। तो जूनागढ़ जो है गुजरात से रुद्रदामन का ये अभिलेख प्राप्त हुआ है। तो इसमें जो है रुद्रदामन प्रथम के बारे में उपलब्धियां और वर्णन किया गया है ये जूनागढ़ जो गुजरात से प्राप्त हुआ है। क्वेश्चन नंबर दो है, निम्नलिखित में से कौन सा एक अन्य तीनों के समसामयिक नहीं था? तो इनमें से कौन जो है एक अन्य तीनों से समसामयिक नहीं था? तो इसमें उसमें जो है सुमेल नहीं है, ये बताना है आपको। तो चलिए इसका आंसर हो जाएगा सी, मिलिंद। तो मिलिंद जो है अन्य तीनों के समकालीन या समसामयिकी नहीं था, यानी तीन जो है एक टाइप के हैं, बिंबिसार, गौतम बुद्ध, प्रसेनजित, और मिलिंद जो है इसमें एकदम भिन्न है। तो इसका आंसर हो जाएगा सी। क्वेश्चन नंबर तीन है, काव्य शैली का प्राचीनतम नमूना किसके अभिलेख में मिलता है? तो काव्य शैली का प्राचीनतम नमूना जो है किसके अभिलेख में मिलता है? तो यह अभिलेख है जिसका नाम है काठियावाड़ के रुद्रदामन के। काव्य शैली का सबसे प्राचीनतम जो नमूना मिलता है वह मिलता है काठियावाड़ के रुद्रदामन के।
क्वेश्चन नंबर चार है, निम्नलिखित में से किस हिंद यवन शासक ने शीशे के सिक्के जारी किए थे? तो हिंद यवन शासक ने जो है शीशे के सिक्के जारी किए थे तो वो था स्ट्रेटो द्वितीय। यहाँ पर देखिए द्वितीय दो इसमें है, ये सेकेंड है और ये फर्स्ट है। तो स्ट्रेटो द्वितीय जो है, जो हिंद यवन शासक है, शीशे के सिक्के जारी किए थे। वैसे शीशे के सिक्के सातवाहन वंश के शासकों ने भी जारी किए थे, लेकिन यहाँ पर दिया है हिंद यवन शासक, तो वो था स्ट्रेटो द्वितीय। आंसर होगा ए, स्ट्रेटो द्वितीय। क्वेश्चन नंबर पाँच है, निम्नलिखित शासकों में से किसके सिक्कों पर संकर्षण एवं वासुदेव दोनों अंकित है? किसके सिक्कों पर जो है संकर्षण एवं वासुदेव दोनों अंकित है? तो किसके सिक्के हैं? तो वो है अगाथोक्लीज के। आंसर हो जाएगा डी, अगाथोक्लीज। संकर्षण मीन्स होता है बलराम के, यहाँ बलराम भी दे सकता है संकर्षण के जगह पर, और वासुदेव तो वासुदेव जानते ही हैं। तो ये दोनों के मतलब सिक्के जो है संकर्षण वासुदेव दोनों अंकित है, तो ये है अगाथोक्लीज के सिक्के पर। तो अगाथोक्लीज जो है ये शासक थे, हिंद यवन शासक। क्वेश्चन नंबर छः है, निम्नलिखित में से किसने भारत में स्वर्ण सिक्कों का प्रचलन नियमित उपयोग के लिए किया था? तो स्वर्ण सिक्कों का प्रचलन जो है नियमित उपयोग के लिए किया था, तो वे थे बीम कैडफिसेज। आंसर हो जाएगा ए, बीम कैडफिसेज ने, ये कुषाण वंशी शासक थे। क्वेश्चन नंबर सात है, प्राचीन भारत में निम्न में से किस एक ने नियमित रूप से सोने के सिक्के चलाए? तो प्राचीन भारत में नियमित रूप से सोने के सिक्के चलाए थे तो ये थे कुषाण वंश। आंसर हो जाएगा सी, कुषाण वंश ने। क्वेश्चन नंबर आठ है, बिना बेगार के किसने सुदर्शन झील का जीर्णोद्धार कराया? तो बिना बेगार के जो है किसने सुदर्शन झील का जो है जीर्णोद्धार कराया था? तो वो थे रुद्रदामन प्रथम। आंसर हो जाएगा डी, रुद्रदामन प्रथम। क्वेश्चन नंबर नौ है, उत्तरी तथा उत्तरी पश्चिमी भारत में सर्वाधिक संख्या में तांबे के सिक्कों को जारी किया था। तो सर्वाधिक संख्या में तांबे के सिक्कों जारी किया था तो वो था कौन थे? कुषाणों ने। आंसर हो जाएगा बी, कुषाणों ने। क्वेश्चन नंबर दस है, इनमें से किसने सर्वप्रथम व्यापक पैमाने पर स्वर्ण मुद्रा का प्रचलन किया? तो इनमें से किसने जो है सर्वप्रथम जो है व्यापक पैमाने पर स्वर्ण मुद्रा का प्रचलन किया? तो ये स्वर्ण मुद्रा का प्रचलन किए थे जिसका नाम है बीम काफिसेस या बीम कटफिसेस नाम दिया है।
आंसर होगा सी। यहाँ पर देखिए कुछ मिसप्रिंटिंग है, इसका सही नाम है बीम कड फिशेस। आंसर सी होगा इसमें। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, यौधेय सिक्कों पर किस देवता का अंकन मिलता है? तो यौधेय सिक्कों पर जो है किस देवता का अंकन मिलता है? तो वह देवता का नाम है कार्तिकेय। आंसर हो जाएगा डी, कार्तिकेय। क्वेश्चन नंबर बारह है, शक संवत कब प्रारंभ किया गया? तो शक संवत जो है कब प्रारंभ किया गया था? तो ये प्रारंभ किया गया था अठहत्तर ईस्वी में। आंसर हो जाएगा बी, अठहत्तर ईस्वी में। शक संवत जो है अठहत्तर ईस्वी में प्रारंभ किया गया था। कनिष्क को इसका प्रवर्तक माना जाता है शक संवत का। क्वेश्चन नंबर तेरह है, कनिष्क के सारनाथ बौद्ध प्रतिमा अभिलेख की तिथि क्या है? तो कनिष्क के सारनाथ बौद्ध प्रतिमा अभिलेख की तिथि क्या है? तो इसकी तिथि है इक्यासी ईस्वी सन में। आंसर हो जाएगा बी, इक्यासी ईस्वी सन में। यानी ऐसा माना जाता है कि जो है कनिष्क का राज्यारोहण अठहत्तर ईस्वी सन में हुआ था और इसके तीसरे साल में जो है सारनाथ में बौद्ध प्रतिमा स्थापित की गई। तो अठहत्तर में ये हुआ था, तीसरे साल जोड़ेंगे यानी तीन साल, तो इक्यासी हो जाएगा। तो इसका आंसर होगा बी, इक्यासी ईस्वी सन में। क्वेश्चन नंबर चौदह है, विक्रम एवं शक संवतों में कितना अंतर वर्षों में है? तो विक्रम शक संवतों में कितना अंतर वर्षों में है? तो इसका अंतर अगर देखा जाए वर्तमान कैलेंडर से, तो इसमें अगर संतावन जोड़ा जाता है विक्रम में, विक्रम संतावन को माना जाता है और शक संवत अठहत्तर को, तो इसका आंसर हो जाएगा 135 वर्ष का अंतर है। आंसर हो जाएगा सी, 135 वर्ष का अंतर है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, विक्रम संवत कब से प्रारंभ हुआ? तो विक्रम संवत अभी बताए हैं, ये संतावन ईसा पूर्व से प्रारंभ हुआ। कब प्रारंभ हुआ? संतावन ईसा पूर्व से विक्रम संवत प्रारंभ हुआ। क्वेश्चन नंबर सोलह है, अश्वघोष किसका समकालीन था? तो अश्वघोष जो है किसका समकालीन था? तो ये था कनिष्क का समकालीन। आंसर होगा सी, कनिष्क का समकालीन। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, निम्नलिखित में से कौन कनिष्क प्रथम के दरबार में नहीं गया था? तो कौन जो है कनिष्क प्रथम के दरबार में नहीं गया था? तो वो था विशाख दत्त। आंसर हो जाएगा डी, विशाख दत्त।
क्वेश्चन नंबर 18 है, निम्नलिखित में से कौन एक कनिष्क के दरबार से संबंध नहीं था? तो इनमें से कौन जो है कनिष्क के दरबार से संबंध नहीं था? तो वे थे पतंजलि। आंसर हो जाएगा डी, पतंजलि। इसके अलावा अश्वघोष, चरक, नागार्जुन ये लोग जो है कनिष्क के दरबार से संबंधित थे, जबकि पतंजलि जो है कनिष्क के दरबार से संबंधित नहीं थे। और पतंजलि की ने जो है पाणिनि के अष्टाध्यायी पर एक महाभाष्य की रचना भी की थी। और ये जो थे पतंजलि शुंगकालीन विद्वान थे, यानी शुंग के समय, न कि यहाँ पर कनिष्क दिया है, तो ये शुंगकालीन थे ये। क्वेश्चन नंबर 19 है, पुष्यमित्र शुंग द्वारा दो अश्वमेध यज्ञ किए जाने के बारे में जानकारी किस लेख से मिलती है? तो वह लेख है अयोध्या लेख। आंसर हो जाएगा सी, अयोध्या लेख से। क्वेश्चन नंबर 20 है, निम्नलिखित नगरों में से किसका उल्लेख कनिष्क के रबतक अभिलेख में नहीं है? रबतक, ये देखिए रबतक अभिलेख में नहीं है, तो वह है श्रावस्ती का। आंसर हो जाएगा ए, श्रावस्ती का। तो रबतक जो है यहाँ पर शब्द देखिए, तो रबतक अभिलेख जो है अफगानिस्तान में सुर्ख कोटल के निकट रबतक नामक स्थान से प्राप्त किया गया था उन्नीस सौ तिरानवे में, अफगानिस्तान से मिला अभिलेख। क्वेश्चन नंबर 21 है, निम्नलिखित में से कौन सा शासक वर्ण व्यवस्था का रक्षक कहा जाता है? तो कौन सा शासक जो है वर्ण व्यवस्था का रक्षक कहा जाता है? तो वह शासक है गौतमी पुत्र सातकर्णी। गौतमी पुत्र सातकर्णी ये सातवाहन वंश का शासक था गौतमी पुत्र सातकर्णी, और इसको जो है वर्ण व्यवस्था का संरक्षक माना जाता है। वर्ण व्यवस्था का मतलब होगा जो है वर्ण और जातियों का सम्मिश्रण या चतुर्वर्ण। क्वेश्चन नंबर 22 है, मौर्यों के बाद दक्षिण एशिया में सबसे प्रभावशाली राज्य था। तो मौर्यों के बाद जो है दक्षिण एशिया में सबसे प्रभावशाली राज्य किसका था? तो ये था सातवाहन वंश का। आंसर हो जाएगा ए, सातवाहन वंश का। यानी मौर्य के बाद दक्षिण भारत में सबसे अगर शक्तिशाली शासक थे तो वो थे सातवाहन। क्वेश्चन नंबर 23 है, किस चीनी जनरल को कनिष्क, किस चीनी जनरल ने कनिष्क को हराया था? तो उस चीनी जनरल का नाम था पान चाओ। आंसर हो जाएगा ए, पान चाओ। तो तिहत्तर से चौरानवे ईस्वी के बीच जो है चीन का सेनापति था पान चाओ, और इनका नरेश थे हानवंशी नरेश के आदेशों पर चीनी तुर्किस्तान की विजय को प्रस्तुत किया गया है। और इसमें जो है कनिष्क को, पान चाओ ने जो है कनिष्क को हराया था।
क्वेश्चन नंबर चौबीस है, निम्न में से किस वंश के साम्राज्य की सीमाएं भारत के बाहर तक फैली थी? तो वो था कुषाण वंश के सीमाएं। आंसर हो जाएगा सी, कुषाण वंश के सीमाएं। तो कुषाण वंश की जो साम्राज्य थी वो भारतीय उपमहाद्वीप के बाहर तक भी फैली हुई थी, जिसमें जो है इसकी सीमाएं उत्तर में चीन के तुरफान एवं कश्मीर से लेकर दक्षिण में विंध्य पर्वत तक और पश्चिम में उत्तरी अफगानिस्तान से लेकर पूर्वी उत्तर प्रदेश और बिहार तक विस्तृत था कुषाण वंश का। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है और अंतिम क्वेश्चन है, शुंग वंश के बाद किस वंश ने भारत पर राज किया? तो शुंग वंश के बाद जो है भारत पर राज किया, जिसका नाम था कानवा या कण्व वंश। आंसर हो जाएगा सी, कानवा या कण्व वंश। तो शुंग वंश का जो अंतिम राजा थे जिसका नाम था देवभूति और ये इसके आमत्य थे वासुदेव। तो वासुदेव ने इनको मार डाला था। मारने के बाद एक नए वंश का नींव डाला था जिसका नाम था कण्व या कानवा, या इसी का एक और नाम है कड़वायन के नाम से जाना जाता है। वंश की स्थापना की थी। शुंगों के समान भी ये भी ब्राह्मण वंश से ही संबंधित था। तो इसका आंसर सी होगा। तो ये थे क्वेश्चन आज के लिए। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के यहाँ अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।